नमस्ते, मैं ujjwala महाराष्ट्र पूना से। आज हम सरसों के खली के बारे में बात करने वाले हैं, जिसे mustard cake भी कहते हैं और महाराष्ट्र में जिसे मोहरी के नाम से जाना जाता है। जब मस्टर्ड से तेल निकाल लिया जाता है और उसका जो वेस्ट मटेरियल रहता है उसका इस्तेमाल हम फर्टिलाइज़र के तौर पर करते हैं। ये पशुओं के खाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, इसलिए ये कभी खेत की औषध की दुकान में नहीं मिलता, बल्कि पशु खाद की दुकान में मिलता है और 20-25 रुपए किलो में ही मिलता है। मस्टर्ड के साथ साथ हम cotton seed cake का भी यूज़ फर्टिलाइज़र के तौर पर कर सकते हैं, जिसे महाराष्ट्र में सरकी बोलते हैं। ये कॉटन सीड ही है, आप देख सकते हैं cotton seed cake ऐसा थिक होता है और सरसों की खली पतली सी होती है और चमकीली होती है, मगर दोनों का उपयोग एक जैसा ही होता है और इसका फ़ायदा भी एक जैसा होता है। अब आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ, वीडियो को पूरा देख लीजिएगा और पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। ऑर्गेनिक और होममेड फर्टिलाइज़र की मैं सीरीज़ बना रही हूँ, आप उन वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ में जो बेल बटन दिया है उसे दबाएं ताकि मैं जो भी नए वीडियो बनाऊँ उसके नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए शुरुआत करते हैं। इस केक में प्रोटीन्स बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है और Npk के सारे गुण पाए जाते हैं। साथ में माइक्रोन्यूट्रिएंट्स जो पौधे के विकास में आवश्यक होते हैं उसका भी काफ़ी अंश पाया जाता है, इसलिए इस खाद को ऑलराउंडर खाद भी कहते हैं। ये पूरी तरह से ऑर्गेनिक है, इसलिए हम इसे सभी प्रकार के पौधे में इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे फल हो, फूल हो, वेजिटेबल हो, सभी में। प्लांट की ग्रोइंग पीरियड में ये बहुत ज़्यादा फायदे देता है और फूल आने में इसका बहुत बड़ा सहयोग होता है। इसे पाउडर फॉर्म में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर लिक्विड बनाने से इसका असर बहुत जल्दी होता है। मगर एक बात ध्यान में रखें, जब भी हम इसका लिक्विड बनाएंगे तब नीम खली का उसमें इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। आपको मैं बनाने की विधि बताती हूँ। एक लीटर पानी में 10 ग्राम तक सरसों खली, मतलब इसका आधा टुकड़ा लिया तो 10 ग्राम तक नीम खली मिलाए, मतलब ऐसा एक आध चम्मच तक, और उसे कम से कम तीन दिन तक छाया में भिगोने देना है हमें। और फिर उससे जो लिक्विड तैयार होगा उसे छान कर दो लीटर पानी में डालकर हम अपने पौधे को दे सकते हैं। अब ये मेजरमेंट मैंने सिर्फ जिनके घर में बहुत ही कम पौधे हैं उनके लिए बताया है। अगर ज़्यादा पौधे हैं तो बनाने के लिए एक लीटर पानी में 100 ग्राम सरसों की खली और 100 ग्राम नीम खली भिगाकर उससे ही एक लीटर पानी को अच्छे से छान कर 10 गुना पानी में मिलाकर यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत गर्म होती है, इसलिए इसे डाइल्यूट ज़रूर करें। शुरुआती दिनों में तो कम ही मात्रा में इसका इस्तेमाल करें और डाइल्यूट ज़्यादा करें।
क्योंकि ये पौधे कभी इसकी कभी-कभी गर्मी बर्दाश्त नहीं कर सकते। और करीबन आधा फीट से लंबे पौधे पर ही इसका इस्तेमाल करें, क्योंकि इससे छोटे आकार के पौधे इसको नहीं बर्दाश्त कर सकते। या फिर सीड से लगी सीडलिंग पर भी इसका इस्तेमाल कभी नहीं करना चाहिए। और इसे ज़्यादा मात्रा में डाला तो बड़े पौधे भी जलने का डर रहता है। इसे छानकर जो चूरा रहता है उसे सुखाकर हम इसका पाउडर फॉर्म पाउडर भी बना सकते हैं, या फिर उस चूरे को कंपोस्ट बॉक्स में डाल दे। बिना भिगोए इसकी खली का पाउडर अगर हम डालते हैं तो बहुत कम मात्रा में डालें, नहीं तो प्लांट में फंगस होने का डर रहता है। इसलिए नीम की खली का उपयोग इसके साथ करते हैं, क्योंकि नीम खली प्लांट को फंगस से बचाती है। गर्मी में तो सरसों खली का इस्तेमाल ना ही करें तो अच्छा है। इसका तैयार किया हुआ घोल सात दिन के अंदर ही इस्तेमाल करना चाहिए, नहीं तो बाद में इसमें कीड़े पड़ जाते हैं और बदबू भी बहुत आती है। तो इस फर्टिलाइज़र के जितने फ़ायदे हैं उतने नुकसान भी है। अगर हम सावधानी पूर्वक इसको इस्तेमाल करें तो ही बहुत अच्छा होता है। तो कैसे लगा आपको ये मेरा वीडियो? अच्छा लगा तो बस लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.